राम राम, भाई और बैनों, आप सबको मेरा राम राम, देखिए, ये हर्याना की धर्ती है, महाभारत की धर्ती है, भगवान श्री कृष्ण ने यहीं पे भगवत गीता का उद्देश दिया, यहीं से एक संदेश, हमेशा के लिए यहां से उठा, न्याय का संदेश, वो संदेश जिसने हमारे धर्म को बनाया, हमारे देश को बनाया, हमारे सम्विधान को बनाया, आपने हमेशा इस देश की रक्षा की है यहां के किसानों ने यहां के जवानों ने यहां के खिलाडियों ने पूरे देश का सम्मान रखा देश के हित का सम्मान किया उसकी सुरक्षा की आप अपने बच्चों को पालते पोचते हैं आपके ही बच्चे हमारी सरहत पे जाकर हमारे देश की सुरक्षा करते हैं जान देने के लिए तैयार रहते हैं हर पल हर्याना के प्रदेश के बच्चों ने आपके बच्चों ने यहां की बहनों ने यहां के बुजर्गों ने पूरे देश का सम्मान सुरक्षित रखा है दस सालों से आपके प्रदेश में भाजबपा की सरकार रही है और आपको इस सम्मान की सुरक्षा करने के बदले में इन्होंने क्या दिया आपको अपमानित किया और आपका निराधर किया हर स्तर पर आपका निरादर किया यहां क्या किसान इस पूरे देश का अंदाता है आपने अंदोलन किया तीन काले कानून लाए आपने अंदोलन किया आप खड़े रहे डटे रहे आपको क्या मिला आसुब गैस मिली लाठिया मिली सुनवाई नहीं मिली आपको कहा गया था कि MSP मिलेगी आज भी जो MSP 24 आपके जो उपज है उन पे दे रहें इंग मेंसे तो 10 आप उगाते ही नहीं हैं आपके साथ विश्वास घात हुआ हर स्तर पर नौजवानों के साथ देखिए यहाँ पे इतनी बेरोजगारी है कि मुझे बताने की जरूरत नहीं है आप हाथ उठा के बताईए कितनों को रोजगार मिलाए इस सरकार से एक हाथ नहीं उठेगा सब मरा कर रहे हैं यहाँ के नौजवान करमट है हम दिल्ली के बड़े शहर में देखते हैं दिल्ली में, मुंबई में, अलग-अलग शहरों में यहाँ से पलायन करके जाते हैं रोजगार वहाँ मिलता है तो हम खुद देखते हैं जब भी मैं मिलती हूँ कोई हर्याना का युवा है मुझे मालुम होता है यह करमट बच्चा है मेहनती बच्चा है इसका आत्म सम्मान है लेकिन हर्याना के अपने प्रदेश में जो दस सालों से सरकार चल रही है उसने इसका भी सम्मान नहीं किया नौजवानों के लिए क्या मिला बेरोजगारी मिली अगनीवीर जैसी स्कीमे मिली जिससे आपको बताया गया कि आप सरहद पे भी जाएंगे शहीद होने को तयार होंगे तब भी आपको कुछ रही मिलेगा चार साल बाद वापिस आईए और फिर से बेरोजगारी का आप संगर्श करिए पहलवानों को देखिए हमारे खिलाडी है इनके साथ क्या किया गया हमारा सम्मान रखते हैं पूरा देश देखता है अलिम्पिक्स में जाते हैं हिम्मत करते हैं इतनी महनत करते हैं मैं जानती हूँ कि गाओं गाओं का बच्चा हर्याना में महनत करके आगे बढ़ता है स्पोर्ट्स में और उनके साथ क्या किया गया उनको सरक पे बिठाया गया आंदोलन करते रहें प्रधान मंत्री जी के पास पांच मिनट का समय नहीं था कि वो मिलने भी चले जाएं कि पूछ लें कि क्या बात है किस तरह से हम आपकी मदद कर सकते हैं और फिर आप सब ने खुद ही देखा कि ओलिम्पिक्स में अभी हाल में क्या हुआ आप लड़ने वाले लोग हो अपना आत्म सम्मान है आज किसी से लड़ रहे हो महंगाई से लड़ रहे हो महंगाई से लड़ रहे हो संघर्ष कर रहे हो सरकार कुछ नहीं कर रही है आपके लिए जहां देखो स्कैम पे स्कैम स्कैम पे स्कैम नौजवान पढ़ते लिखते हैं किसलिए पेपर लीक होता है एक भी भरती नहीं होती है तमाम जो सरकारी नौक्रियां सब खाली पड़ी रहती है तो आपका सामने आपके सामने आपका भविश्य क्या है आज आत्म संमान से जीना है न्याय चाहिए तो इस सरकार को फेक निकालो हटा दो इस सरकार को कुछ नहीं मिला है आपको इस सरकार से सेफ बड़ी-बड़ी बाते हैं और मुझे ताज़ुब होता है कि बड़े से बड़े प्रधान मंत्री भी यहाँ आते हैं वही पुरानी बाते कह रहे हैं जो दس साल पहले कही है आज वादे कर रहे हैं कि वो ये करेंगे, वो करेंगे MSP करेंगे, रोजगार दिलवाएंगे अरे दस सालों में क्यू नहीं किया दस सालों में किसानों की सुनवाई क्यों नहीं हुई नौजवानों की सुनवाई क्यों नहीं हुई जवानों की पहलवानों की सुनवाई क्यों नहीं हुई महिलाओं की सुनवाई क्यों नहीं की जो महंगाई के सामने तडप रहे हैं जूज रहे हैं महिंगाई से, एक छोटी सी चीज खरीद नहीं पाते हैं, जो हार आते हैं घबराहत होती है, घर में कोई बिमार पढ़ता है, घबराहत होती है, फीज भरनी पढ़ती है, घबराहत होती है, और ये लोग वही घिसी पिटी बाते हैं, जो दस सालों पहले उन्ह बार बार दोहराते रहते हैं कोई नई स्कीम इनोंने निकाली आपके लिए एक स्कीम निकाली ये जो परिवार वाला आईडी कार्ड है ये है इनकी नई स्कीम परिवार पहचान पत्र कहते हैं ये परिवार परिशान पत्र बन गया है इसके लिए भी आपको परिशानिया ही जेलनी पड़ रही है, इसके इलावा कुछ नहीं आने ही लाए है आपको मजबूत करने के लिए आपके भविश्व को उजवल करने के लिए आपको सम्मान देने के लिए कुछ नहीं लाए है शेहलजा जी ने कहा कि यहाँ कॉंग्रेस की लहर है हुडा जी ने भी कहा कि पूरे हर्याना में कॉंग्रेस की लहर है मैं कहती हूँ यह आपके सम्मान की लहर है यह आपके सम्मान की लहर है अब समय आया है कि सम्विधान के द्वारा जो आपको वोट दिया गया है इसको आप एकदम साफधानी से आप इसका इस्तमाल करें अगर आज आप बट जाएंगे और किसी भी राजनेतिक दल ने आपको बाटने की कोशिश की और आप बट जाएंगे आप इनके बहकावे में आ जाएंगे तो आपको अपना संबान वापस नहीं मिलेगा इस सम्विधान ने आपको सम्मान दिया है इस सम्विधान ने आपको हक दिया है अधिकार दिया है इस सम्विधान को बदलने वाले जो बात करते हैं कि इस सम्विधान को बदलेंगे उनको आप बदल डाली ये सम्मान की लहर जो पूरे प्रदेश में फैली हुई है इसको और भी मजबूत बनाईए भाजबपा जा रही है कॉंग्रेस आ रही है आपका सम्मान आ रहा है आप मेरे साथ एक बार कहिए भाजबपा जा रही है कॉंग्रेस आ रही है डटकर वोट दीजिए कॉंग्रेस के जितने भी नेता है यह आपके लिए समर्पित है यह हमेशा से जमीनी नेता रहे हैं यहाँ पर सब मंच पे बैठे हैं मेरे बड़े भाई राहुल जी जिन्होंने पूरे देश भर में यात्रा की इससे बड़ा समर्पन आप मुझे पूरे देश भर में दिखा दीजिए जो आपके लिए अपने जान देने के लिए तैयार हैं जो दिन रात आपके लिए आपकी एकता के लिए आपके सम्मान के लिए काम करते हैं हुड़ा जी बैठे हैं शैलजा जी बैठी हैं तमाम हमारे कारिकरता हमारे कॉंग्रिस के पदादी कारी बैठे हैं साब आप ही के लिए समर्पित हैं हर्याना को मजबूत बनाने के लिए हर्याना के विकास के लिए आपके लिए दिन रात काम करके दिखाएंगे आप हमारे हाथ मजबूत करिए, इस चुनाओं में दिखाइए, कि आप आज भाजबपा से ठक चुके हैं, उप चुके हैं, आप आज एक नई सरकार चाहते हैं, जो आपके लिए काम करें, जो 24 घंटे आपके सम्मान को उभारें, और आपको मजबूत बनाएं, आपको बहु जी से कहती हूँ, आके आप से बात करें, धन्यवाद